रक्षा बंदन पर सहर में दिन भर जम कर पतंग बाजी हुई आसमान भी रंग बिरंगी पतंगों से सजा दिखा कई युवाओं ने छतों पर खोब डांस किया पतंग के कट्टे ही युवाओं की छतों पर खड़ी तोली सोर मचाने लगती है रक्षा बंदन पर उपर सहर में पतंग बाजी का रिवाज है इस कारण पतंग उडाने की तैयारी बच्चों के साथ-साथ बड़ों ने भी पहले से कर रखी थी सुकुरवार सुबह होते ही पतंग बाजी सुरू हो गई तो उपर के समय खिली धूप के पाद आकास में चार उमर पतंगें दिखाई देने लगी रक्षा बंदन के दिन पतंगों से आस्मान रंग बिरंगा दिखाई देता है हल्दुआनी सहर में हर वर्स रक्षा बंदन के दिन पतंग बाजी होती है करीब चार दसकों से हल्दवानी सहर की सहरवासी रक्षावंदन के दिन पतंग उडाया करते हैं त्योहार पर बच्चों से लेकर बुजुर्ग तक पतंग उडाया करते हैं और रक्षावंदन का त्योहार हरसु उर्लास के साथ मनाया करते हैं हल्दवानी सहर में रक्षाबंदन के कुछ दिन पहले से ही हल्दवानी की दुकानों में पतंग सच जाती हैं सहर में बच्चे भी खुब जम कर पतंग खरीदा करते हैं हल्दवानी के बजार में पांच रुपे से लेकर हजार रुपे तक की पतंग उपलब दें खुले आकास में माजी की दोर और पतंग उड़ानी की उल्लास का मजा ही कुछ और है रक्षाबंदर पर सहर के बिबिन ए इलाकों में पतंग बाजी को लेकर उल्लास देखने को मिला वहीं हल्दवानी सहर के स्थानी निवासी राज ने बताया कि हम हर वर्स खुब पतंगे उड़ाया करते हैं रक्षा बंदन के दिन हम दुकानों से खुब सारी पतंगे खरीद कर लाया करते हैं और दिन पर पतंगे उड़ाया करते हैं वहीं सरनकुमार गुप्ता ने बताया कि हर वर्स छोटे बच्चों से लेकर बड़े बुजर्गतर रक्षा बंदन में पतंग उड़ाती है और रक्षा बंदन के तिवार में हल्दुवानी सेर में हर गली महले में पतंग उड़ा करती है में राज आर रक्षा बंदन के तो आज मम पतंग उड़ाते है यह दामपूर बरेली से पतंगे आती है अभी तो हम लोग शेगरा पतंगे लिए आ रहे है तो पतंगे लेशा हम बोट पतंग उड़ाते हैं हर फिन में दो फूच्वारं हम होत उड़ाते हैं बिफूरे जब सब्सक्राइब दिल्ली से लेके अम्रोहा परेली दिल्ली और इस समय कटकी पतंग आउई हाल्दुवानी से न्यूज 18 लोकल के लिए पवन सिंग कुवरगी रिपोल हुआ झाज क Ohh हुआाया गयाो